हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel TKD study number one में। तो दोस्तों, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में जाना था networking डिवाइस, यानी कि networking डिवाइस क्या है जो कि हम इंटरनेट पर जिनका यूज़ करते हैं। तो उस networking डिवाइस के बारे में पिछला वीडियो अपलोड कर चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लेना, ऊपर आई बटन पर आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं protocol. आखिर protocol क्या है दोस्तों? अगर आप इंटरनेट चलाते हो या फिर कोई कंप्यूटर कोर्स कर रहे हो या फिर करना चाहते हो, O level, triple C, D C A, P G D C A या फिर computer science के लिए ये इम्पोर्टेंट है ही। लेकिन दोस्तों, अगर आप कंप्यूटर चलाते हो या फिर इंटरनेट पे सर्फिंग करते हो तो आपके लिए भी ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प होने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप किए, एक एक तो कोई भी डाउट नहीं छूटेगा आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे protocol सेटअप, यानी कि दोस्तों protocol क्या है जो कि हम इंटरनेट पर protocol वर्क करते हैं। दोस्तों, इंटरनेट पर काफ़ी सारे protocol हैं जो कि वर्क करते हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में हम TCP और आईपी के बारे में ही डिस्कस करेंगे। बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा, वीडियो पूरा देखना बिना स्किप किए। तो दोस्तों, पहला समझ लेते हैं protocol. आखिर protocol क्या है? तो दोस्तों, protocol का मतलब है सेट ऑफ रूल्स, यानी कि कुछ नियम होते हैं जो कि इंटरनेट पर वर्क करते हैं। जैसे कि आपका डाटा सेंडर से रिसीवर तक जो जाना है वो किस किस नियम से जाना है, किस रास्ते से जाना है, वहाँ पर क्या करते हैं protocol वर्क करते हैं, जो कि काफ़ी सारे protocol हैं। लेकिन आज के वीडियो में हम TCP/IP के बारे में बहुत ही अच्छे से डिस्कस करेंगे। पहले जान लेते हैं TCP। तो आखिर TCP क्या है, TCP की प्रोसेस क्या है। दोस्तों, TCP stands for transmission control protocol, यानी कि आपका जो डाटा जा रहा होता है सेंडर से रिसीवर तक या फिर सर्वर से क्लाइंट तक जो डाटा आ रहा होता है उसको जो मैनेज करने का जो काम करता है, यानी कि कंट्रोल जो करता है उस डाटा को, वो TCP करता है, transmission control protocol. दोस्तों, इंटरनेट पे हमेशा क्या होता है कि दो प्रोसेस होती है, या फिर सेंडर या फिर रिसीविंग या फिर डाउनलोडिंग या फिर अपलोडिंग भी हम जिनको बोल सकते हैं, समझ लेते हैं। उससे पहले मान लीजिए एक कंप्यूटर यहाँ पर है या फिर कोई डिवाइस हो सकता है या फिर मोबाइल हो सकता है। एक कंप्यूटर यहाँ पर है, ये ए कंप्यूटर है और ये बी कंप्यूटर है। ये आपका कंप्यूटर है, ये आपके फ्रेंड्स का कंप्यूटर है। आपको आपके कंप्यूटर में कोई फाइल पड़ी हुई है, आपको अपने फ्रेंड्स को वो फाइल को सेंड करना है या फिर तो या है ना, तो समझ लेते हैं। मान लीजिए आपके कंप्यूटर पे कोई एक एमबी की फ़ाइल पड़ी हुई है, आपको वो फाइल अपने फ्रेंड्स को सेंड करनी है, तो वहाँ पर कौन सी प्रोसेस होगी दोस्तों? अपलोडिंग, क्योंकि आप अपलोड कर रहे हो अपने फ्रेंड्स को। अगर आप ये आपको इस अगर ये वाला यानी कि आपका फ्रेंड्स आपको फाइल सेंड करता तो वो आप रिसीविंग यानी कि डाउनलोडिंग की प्रोसेस होगी। तो दोस्तों, आखिर यहाँ से जो डाटा यहाँ तक जा रहा होता है वो किस नियम से जा रहा होता है, किस रास्ते से जा रहा होता है, उसको मैनेज कर कौन करता, protocol. और protocol में कौन सा है, protocol है TCP Protocol, transmission control protocol और IP protocol दोनों ही एक साथ वर्क करते हैं। सिंगल protocol कभी भी वर्क नहीं करता, हमेशा दोनों protocol साथ ही वर्क करते हैं, जिनको इंटरनेट सूट protocol भी कहा जाता है दोस्तों। तो दोस्तों मान लीजिए आपने एक एमबी की फाइल यहाँ से ए कंप्यूटर से बी कंप्यूटर तक सेंड की, तो वो फाइल क्या ऐसे ही चली जाएगी दोस्तों? ऐसा नहीं है। काफ़ी सारे नियम होते हैं protocol, जिनको हम protocol बोलते हैं। सबसे पहले क्या होगा, जो भी आपने आपने एक एमबी की फाइल जो सेंड की है उसके छोटे-छोटे, मान लीजिए आपने एक एमबी की कोई फाइल सेंड की है तो उसके क्या होगा, पैकेट, सबसे पहले पैकेट बन जाएंगे। मान लीजिए एक एमबी में पाँच पैकेट यानी कि पाँच ब्लॉक में ये डाटा डिवाइड हो चुका है। अब ये यहाँ पर सेंड हो रहा है, यानी कि सेंड हो रहा है एक कंप्यूटर से बी कंप्यूटर तक। तो ये क्या करेगा, एक एक पैकेट बाय पैकेट, एक एक packet by packet B computer तक डाटा पहुंचेगा। तो ये पैकेट को मैनेज को कौन करता, TCP करता, transmission control protocol. अगर इसमें से कोई भी, मान लीजिए ये चार पैकेट तो चले गए, एक पैकेट लॉस हो गया यानी कि नहीं पहुंच पाया, तो उसको रिकवर कौन करता है, TCP, transmission control protocol जिसको हम बोलते हैं। इसको रिकवर कौन करता, TCP protocol करता है। यानी कि कोई भी अगर पैकेट रह गया है तो उसको रीजनरेट भी TCP करता है। और अगर कनेक्शन ओरिएंटेड protocol भी हम इसको बोलते हैं दोस्तों, यानी कि जब तक कनेक्शन बना रहता है तब तक की पूरी फाइल, या आपने एक एम बी की, दो एम बी की, दस एम बी की, सौ एम बी की, कितने की भी फाइल सेंड की, तब तक जब तक कनेक्शन बरकरार रहेगा, जब तक कि आपने जो डाटा सेंड किया है ए कंप्यूटर से बी कंप्यूटर, जब तक वो फाइनल डाटा सेंड नहीं होगा। तो इसकी जो प्रोसेस होती है वो TCP करता, transmission control protocol जिसको हम बोलते हैं, यानी कि ट्रांसमिशन को कंट्रोल करता TCP. और इसके साथ IP वर्क करता <clears throat> internet protocol जिसको हम बोलते हैं, वो क्या करता, check the address outgoing the link, यानी कि कहाँ पर डाटा जाना है उसको एड्रेस जो चेक करता वो IP करता, जिसके बारे में हम अभी आगे अच्छे से डिस्कस करेंगे। पहले TCP के बारे में समझ लेते हैं दोस्तों। ये तो हमने समझा कि मान लीजिए दोस्तों, हमेशा हमने बता रहे थे कि हमेशा इंटरनेट पर जो प्रोसेस होती है दो प्रकार के प्रोसेस होती है। मान लीजिए ये कोई सर्वर है, ये कोई सर्वर है, सर्वर है और आपको यहाँ से कोई फाइल को डाउनलोड करना है या फिर ऑडियो वीडियो ग्राफिक्स जिस कुछ भी आप बोल सकते हो या फिर डेटा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर रिसीव करना है, कोई भी डाटा को रिसीव करना है। तो यहाँ पर क्या कौन सी प्रोसेस प्रोसेस होगी, कौन सी प्रोसेस होगी दोस्तों, रिसीविंग। रिसीविंग, क्योंकि आप सर्वर से रिसीव कर रहे हो। अगर आप सर्वर पर कुछ भेज रहे हो तो वहां पर कौन सी प्रोसेस होगी, अपलोडिंग। लेकिन यहाँ पर डाउनलोडिंग। दोस्तों दो प्रोसेस हमेशा होती है इंटर पे, अपलोडिंग और डाउनलोडिंग। अगर आप सर्वर पर कुछ भी सेंड कर रहे हो तो वो अपलोडिंग की क्रिया होगी, अगर आप रिसीव कर रहे हो तो वो डाउनलोडिंग की क्रिया होगी। दोस्तों ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, अधिक बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों अभी हमने समझा कि ये अपलोडिंग और डाउनलोडिंग की जो प्रोसेस होती है हमेशा TCP/IP ही करता है। दोस्तों यहाँ से यहाँ तक जो डाटा आएगा वो भी मान लीजिए कोई दस एम बी की फाइल है, दस एम बी की फाइल है तो उसके क्या होंगे, छोटे छोटे पैकेट्स में वो डिवाइड हो जाएगी। इस तरह से मान लीजिए एक एक सबसे पहले ये पैकेट आगा, फिर उसके बाद ये, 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 एक एक पैकेट करके ही आपके सिस्टम तक डाटा आता है, चाहे वो ऑडियो, वीडियो, ग्राफिक्स या फिर कोई भी डाटा, डाटा हो, वो वन बाय वन यानी कि एक एक पैकेट करके आता है आपके सिस्टम पर। या फिर आप अपलोड करो तब भी ऐसे ही जाता है। जब आपका डाटा सिस्टम पर आ जाएगा तब ये सीक्वेंस में लग जाता है डाटा, उसके लिए उस पर भी protocol ही वर्क करता है दोस्तों। तो दोस्तों अभी हमने जाना TCP क्या करता है। मान लीजिए ये कंप्यूटर आपका है, ये आपके फ्रेंड्स का है, या फिर ये एक सर्वर है, यहाँ से यहाँ तक जो डाटा जा रहा होता है उसको मैनेज करने का काम कौन करता है, TCP करता है, जिसको हम transmission control protocol बोलते हैं। कुछ मैंने इसके पॉइंट्स लिखे हैं जो कि बहुत ही ईजी लैंग्वेज में लिखे हैं, आप आसानी से किसी भी एग्जाम में लिख सकते हैं, समझने के लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों पहला समझ लेते हैं TCP, it provide host to host connectivity transport layer, यानी कि ये होस्ट टू होस्ट यानी कि डायरेक्ट दो कंप्यूटर्स के बीच डायरेक्ट कनेक्टिविटी को स्टेबलाइज, स्टेबलाइज करता तो TCP करता कनेक्टिविटी। वो ट्रांसपोर्ट लेयर पे वर्क करता है ऑफ द OSI मॉडल, यानी कि transport layer of the OSI model, OSI model के ट्रांसपोर्ट लेयर पे वर्क करता है, जिसपे पैकेट्स की फॉर्म में या फिर जो ब्लॉक पैकेट या फिर ब्लॉक जिनको हम बोल सकते हैं छोटे छोटे, जिस पर डाटा ट्रांसमिट होता है एक कंप्यूटर से दो कंप्यूटर तक या फिर सेंटर से रिसीवर तक भी आप बोल सकते हो। Responsibility responsibility and connection oriented protocol. दोस्तों ये रिस्पॉन्सिबल होता है कनेक्शन ओरिएंटेड के लिए, यानी कि जैसे हमने भी बताया था तब तक कनेक्शन बरकरार रहता है जब तक कि फाइनल डाटा सेंड नहीं हो सक हो जाता है सर्वर से रिसीवर तक। तो TCP provide data delivery guarantee. और दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें हमेशा डाटा को डिलीवरी होने की गारंटी होती है। एक और protocol है जो कि इसी पर वर्क करता है यूडीपी, लेकिन उसमें डाटा के ट्रांसमिट होने की यानी कि फाइनल डाटा ट्रांसमिट होगा या नहीं होगा या डाटा ट्रांसमिट होगा या नहीं होगा उसमें इसकी गारंटी कुछ नहीं होती। लेकिन TCP में गारंटी होती कि डाटा अगर आपने सेंड किया है एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक, तक या फिर एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस तक, तो उसकी गारंटी होती, ये, यानी कि ये गारंटेड protocol होता कि आपने जो भी डाटा सेंड किया है वो सेंड होगा। और तब तक कनेक्शन ओरिएंटेड protocol इसलिए है ये, तब तक कनेक्शन बना रहता है इसमें जब तक कि आपका फाइनली डाटा ट्रांसमिट नहीं हो जाता, तब तक ये कनेक्शन बरकरार रहता। और TCP provide error and flow control, और फ्लो कंट्रोल और एरर को, एरर को भी जो कंट्रोल करता वो TCP करता। मान लीजिए आपने कोई डाटा सेंड किया, उसको कोई एक चेक करता कि क्या कोई डाटा इसमें एरर तो नहीं, तो उसको भी जो मैनेज करता वो TCP करता, transmission control protocol जिसकी फुल फॉर्म है TCP की। तो दोस्तों अभी हमने TCP के बारे में जाना, कुछ पॉइंट थे जो कि हमने बताया, और अब हम जान लेते हैं क्या TCP इकला ही वर्क करता नहीं करता, उसके साथ हमेशा एक protocol वर्क करता IP, यानी कि जिसको हम internet protocol भी बोलते हैं। तो दोस्तों IP stands for internet protocol.
IP stands for internet protocol, internet protocol, internet protocol जिसको हम बोलते हैं IP stands for internet protocol. दोस्तों ये क्या करता है, ये एड्रेस चेक करता है। जैसा समझ लीजिए, मान लीजिए इंटरनेट पे एक ही कंप्यूटर तो कनेक्टेड नहीं होगा, कई कंप्यूटर कनेक्ट होंगे, कई डिवाइस, कई मोबाइल, कुछ भी आप बोल सकते हो। एक एक बंदे के पास कई कई मोबाइल और कंप्यूटर है, वो सभी क्या है, इंटरनेट से कनेक्टेड है। तो क्या ऐसे में आपका जो सिस्टम है या फिर कंप्यूटर है, आप किसी सिस्टम से कनेक्शन बनाना चाहते हो तो क्या उसी पर ही क्यों डाटा जाता है और अदरवाइज यानी कि किसी और पर क्यों नहीं जाता? तो वो दोस्तों वहाँ पर क्या होता, वहाँ पर वर्क करता आईपी internet protocol, जिसको हम बोलते हैं दोस्तों ये रेस्पॉन्सिबल protocol है एड्रेस चेकिंग के लिए, यानी कि एड्रेस चेक करता आउटगोइंग का लिंक, यानी कि कहाँ पर डाटा जाना है और कहाँ से डाटा आना है, ये चेक करता आईपी protocol की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है दोस्तों। तो दोस्तों अब हम जान लेते हैं आईपी protocol कैसे काम करता है। दोस्तों पहला उदाहरण के थ्रू मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ, जैसे कि आपके अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों मान लीजिए कोई मेरा फ्रेंड्स है जो कि मुझसे मिलना चाहता है, मेरा नाम जैसे कि विकास है, तो मान लीजिए वो दिल्ली में रहता है और मैं मुरादाबाद में रहता हूँ। वो, वो किसी से पूछता है कि मुझे विकास से मिलना है, तो क्या वो मुरादाबाद में मुझसे मिल पाएगा? दोस्तों नहीं मिल पाएगा, क्योंकि मुरादाबाद में एक ही विकास तो नहीं होगा। तो इसीलिए उसके पास क्या होना चाहिए, मेरा यूनिक एड्रेस होना चाहिए कि मैं कहाँ रहता हूँ, किस गली किस मोहल्ले में रहता हूँ। अगर आपके पास ये सब है, उसके पास मेरा ये सब एड्रेस है, तो वो आसानी से बिना किसी से पूछे मेरे पास आ सकता है दोस्तों। तो यही क्या होता है, यहाँ पर क्या करता आईपी वर्क करता है। इनकी आईपी के पास क्या होता है, protocol, यानी कि हर एक सिस्टम का क्या होता है, एक एड्रेस होता है, जिसको हम आईपी एड्रेस बोलते हैं या फिर मैक एड्रेस बोलते हैं। दोस्तों आईपी एड्रेस यानी कि जो भी आप सिम चलाते हैं, एयरटेल, आइडिया, जियो, वोडाफोन, उस वो क्या होते हैं, वो हमेशा एक आईपी होता है, उसमें क्या होता है, एक आईपी होता है, internet protocol वर्क करता है जिसपे आईपी। जियो का अगर आप सिम चला रहे हो तो जियो का आईपी अलग होगा, आइडिया का चला रहे हो तो आइडिया का आईपी अलग होगा, और इनके अलग-अलग ही सर्वर होते हैं जिसके पास ये ये इनके जो भी जो कि एड्रेस होता है वो स्टोर होता और सर्वर से आईपी कनेक्ट होता और ये पता करता कि ये, ये यानी कि एक कंप्यूटर ने जो बी अदरवाइज यानी कि दूसरे कंप्यूटर को डाटा सेंड किया है, उस सेंड जिस पर डाटा जाना है उसका एड्रेस क्या है, और उसका एड्रेस ढूंढकर internet protocol दोनों को यानी कि कनेक्शन बना देता है और जिस पर टीसीपी वर्क करता है, यानी कि टीसीपी को डाटा सेंड करता है और आईपी दोनों को पता करता है कि इसका आईपी क्या है और इसका आईपी क्या है, तब जाकर दोनों का कनेक्शन बनता है। तो इस प्रकार से आईपी वर्क करता है internet protocol.
जिसको हम बोलते हैं दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट protocol होता है। बिना आईपी के आप इंटरनेट नहीं चला सकते, इंटरनेट की सर्फिंग नहीं कर सकते। तो दोस्तों आईपी के दो वर्जन हैं इस समय, लेकिन पहला तो आईपी वर्जन फोर था, लेकिन अब आज की डेट में आईपी वर्जन सिक्स का भी यूज़ हो रहा है, लेकिन अधिकतर आईपी वर्जन फोर का ही यूज़ हो रहा है, जो कि इसकी पांच क्लास होती हैं, ए क्लास ए बी सी और डी और ई। इन क्लासों में ये डिवाइड होता और हर एक क्लास का अलग रेंज होती, जो कि हम अगले वीडियो में बहुत ही अच्छे से डिस्कस करेंगे, क्योंकि कोई छोटा सा टॉपिक नहीं है। अगर इसी वीडियो में हम अगर इसको कवर करें तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अब हमने ये क्या समझा कि इंटर आईपी क्या है, internet protocol, जो चेक करता आउटगोइंग the link address check करता, यानी कि किस कंप्यूटर ने डाटा सेंड किया और किस कंप्यूटर तक डाटा जाना है, वो वो सारी प्रोसेस क्या होती, आईपी यानी कि internet protocol पर वर्क करता। इंटरनेट हमेशा दोस्तों क्या करता, एक यूनिक एड्रेस होता हर एक सिस्टम का, जिसको हम आईपी बोलते हैं। और TCP transmission control protocol, जो कि हम बता चुके हैं, ट्रांसमिशन को कंट्रोल करता और आईपी एड्रेस चेक करता किस कंप्यूटर से डाटा आया है और किस कंप्यूटर तक डाटा जाना है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने इतना ही जाना टीसीपी और आईपी। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा हो। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाइए, क्योंकि मैं vikas kumar लाता रहता हूँ ऐसी ही वीडियो, ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।